हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot ट्रिपल सिक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक जनरल रीडिंग करेंगे, ठीक है? और आज मैं देखने वाली हूँ कि आप किसी एक इंसान का नाम सोचिए। मैं बताने वाली हूँ कि इन दिनों उनके दिल में आपके लिए क्या चल रहा है, ठीक है? चाहे आपके लव पार्टनर हो सकते हैं, हस्बैंड हो सकते हैं, वाइफ हो सकते हैं, या फिर कोई भी अजनबी, कलीग, बॉस, कोई भी हो सकते हैं, ठीक है? जिनके बारे में तो किसी का नाम सोचिए आप, ठीक है? मैं बताने वाली हूँ कि उनके दिल में आपको लेकर क्या बातें चल रही है, क्या सिचुएशन चल रही है, ओवरऑल हम देखेंगे, ठीक है? ओके गाइस, टू सेकेंड्स आप नाम सोचिए, फिर मैं आगे स्टार्ट करती हूँ। ऑल राइट गाइस, तो सबसे पहले कुछ कार्ड्स लूँगी, उसके बाद मैं क्लैरिफाई करूँगी उनको, ठीक है? पर्सनल रीडिंग के लिए आपको कॉल नहीं करना है। पर्सनल रीडिंग के लिए आपको नंबर ऊपर स्क्रीन पर आ रहा होगा, उस पर मुझे मैसेज करना है, कॉल नहीं करना है, ठीक है? बहुत ही अफोर्डेबल चार्जेस हैं, चेक ज़रूर कर लीजिएगा। ऑल राइट, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो कार्ड लूँगी मैं, वो ये रिलेशनशिप के बारे में, आपसे जो भी इनका संबंध है उसके बारे में क्या सोच रहे हैं, ठीक है? उसके बाद दूसरा कार्ड लूँगी मैं, वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। तीसरा कार्ड लूँगी मैं, वो आपके लिए फीलिंग्स क्या रखते हैं, जिनके बारे में आप नाम सोच रहे हैं। फीलिंग्स ये रही, ठीक है? आपके बारे में आपसे चाहते क्या हैं अब, ओके। और आपके लिए आगे इरादे क्या हैं, क्या करना चाहते हैं अब आगे, जो भी सिचुएशन है उसमें क्या करना चाहते हैं आगे, ओके। ओवरऑल एनर्जी दिखा देती हूँ आपको। क्वीन ऑफ कप्स, ये इंसान आपके लव पार्टनर हो सकते हैं, आपकी बहुत केयर करते हैं, आपसे नर्चर होना चाहते हैं, ये मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। स्टार साइन की भी बात करेंगे हम, ठीक है, जो जो आएंगे मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले आपके रिलेशनशिप के बारे में क्या सोच रहे हैं। आप एक ही वर्क प्लेस से या एक ही ऑफिस में काम करने वाले हो सकते हैं, ठीक है। ये इंसान आपसे पार्टनरशिप चाहता है, आपसे दोस्ती को कंटिन्यू रखना चाहता है, आपसे जो बॉन्ड है वो उसको स्ट्रॉन्ग करना चाहता है। पर थ्री नंबर का कार्ड है, यस, कोई ना कोई थर्ड पर्सन ज़रूर हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे आपके बारे में क्या सोचता है, आपके बारे में यही सोचता है कि आपसे प्यार है, आप इनसे प्यार करते हो, ठीक है, आप इनको मिरर एनर्जी में देख रहे हो, ये आपसे पार्टनरशिप या दोस्ती रखते हैं, पर आपको इनसे प्यार हो गया है, इस तरह से सोच रहे हैं आपके बारे में। वाह, टू ऑफ कप्स की एनर्जी है, ठीक है। आपके लिए फीलिंग्स इस इंसान की क्या है, ये देखिए अनएक्सपेक्टेड चीज़ को बताता है टावर, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि अनएक्सपेक्टेड या तो आपसे ब्रेकअप जैसी स्थिति चल रही है या फिर इस इंसान का ब्रेकअप हो गया, ठीक है। अब आप एक ही ऑफिस में काम करते हैं तो आपको तो ये देख रहा है कि आपको तो प्यार है इनसे, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ जैसे कहते हैं ना अनएक्सपेक्टेड जो चीज़ें हुई है, यानी कि आपके साथ जो आ, जैसे ब्रेकअप हुआ है या फिर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन कह लें इसको, ठीक है। तो ये सेपरेशन को जो है उसके उस हिसाब से देख रहे हैं, यानी कि ये कार्ड मैं ज़रूर क्लैरिफाई करूँगी, सारे कार्ड क्लैरिफाई करूँगी जी। तो मुझे ऐसा लगता है ये किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं कि अनएक्सपेक्टेड आपके साथ ब्रेकअप हो गया, आपके साथ नो कॉन्टैक्ट हो गया, चीज़ें ख़राब हो गई, इस तरह से आपके लिए फीलिंग्स हैं कि ये चीज़ें कब डेवलप होगी दोबारा, इस तरह से ये मतलब आशावान नहीं है, मुझे ऐसा लगता है बहुत नेगेटिव सोच रहे हैं, आपके लिए फीलिंग्स ही है, ठीक है। आपसे ये चाहते क्या हैं, आपसे चाहते हैं कुछ क्लियरिटी लेना, ठीक है। जैसे कि मैंने कहा इनका और आपका ब्रेकअप चल रहा है, तो यस ये सोच रहे हैं कि इस ब्रेकअप का कारण या क्लियरिटी मांगना चाहते हैं आपसे कोई ना कोई, जैसे कोई थर्ड पर्सन है आपके साथ या फिर इनके साथ, तो ये क्लियरिटी किसी बात की आपके साथ मतलब सच्चाई या फिर क्लियर कम्युनिकेशन चाहते हैं आपसे और फिर शुरुआत करना चाहते हैं, ठीक है। इनके दिल में आपके लिए अभी भी दोस्ती प्यार है मुझे लगता है, लेकिन ये ब्रेकअप में चेंज हो गया है, ठीक है। कहीं ना कहीं आपके साथ जो गैप हो गया उसमें आपसे क्लियरिटी मांगना चाहते हैं, ठीक है। और ये एक्चुअली इनके आगे क्या करने वाले हैं, इनके इरादे क्या हैं, चलिए देखते हैं। स्ट्रेंथ, हिम्मत और ताकत रख के आपको कोई सच्चाई बताना चाहते हैं, ठीक है। अभी तक तो ये अपने आप को रोक रहे थे, लेकिन अब क्या है कि इनमें हिम्मत और ताकत आ गई है, अभी आपको कुछ सच्ची बात बताना चाहते हैं, ठीक है, जो इनके मन में थी, जो कह नहीं पाए, ठीक है, जिसके कारण ये बहुत सारी बातें ख़राब हो गई आपके और इनके बीच में। तो ये डेफिनेटली आपको तो देख रहे हैं कि आपको उनसे प्यार है, लेकिन कुछ ना कुछ किसी बारे में क्लियरिटी लेना चाहते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं कि और भी कार्ड्स लूँगी मैं। ओके, आज इस डेक को यूज़ करते हैं, ठीक है। ऑल राइट, क्लैरिफाई कर लेते हैं सारे कार्ड्स को। ओके, यूनिवर्स हमें गाइड कीजिएगा। करंट एनर्जीज बताइए। मेरे व्यूअर्स जिस इंसान के बारे में सोच रहे हैं उसके बारे में करंट एनर्जीज बताइए। ये इंसान रिलेशनशिप के बारे में थ्री ऑफ पेंटिकल्स क्यों है, क्या सोच रहे हैं? The wheel of fortune. Okay, मेरे व्यूअर्स के बारे में इस इंसान को क्या सोच है? देखिए, कोई एरीज हो सकता है, लियो हो सकता है, और कप्स की energy Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces, कुछ भी हो सकता है, लेकिन लियो और एरीज बहुत स्ट्रांगली लग रहे हैं, ठीक है। सेजिटेरियस भी आ गया, व्हील ऑफ फॉर्चून, ठीक है, सेजिटेरियस कोई हो सकता है। ये इंसान आपको कैसे देख रहे हैं? टू ऑफ कप्स की एनर्जी क्यों है? द टावर, वाकई में कोई एरीज स्ट्रांगली हो सकता है, ये आपको ऐसे देख रहे हैं कि आप वापस से इनसे प्यार चाहते हो, वापस से ब्रेकअप को ठीक करना चाहते हो। चलिए और भी मैं समझाती हूँ। फीलिंग्स में टावर क्यों है इस इंसान की फीलिंग्स में? दी एम्परर, चाहते क्या हैं आपसे? एस ऑफ सॉर्ड्स क्यों आए हैं? द वर्ल्ड, वाह। और इनके इंटेंशंस यानी कि आगे क्या करना चाहते हैं, इरादे क्या हैं, अब जो भी परिस्थितियाँ हैं उसमें इरादे क्या हैं इनके? Ace of wands, wow guys. और यहाँ पे देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स, ये स्टेबल रिलेशनशिप चाहते हैं। आप क्या चाहते हैं आपके साथ? देखिए हो सकता है कि आपको इनको मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, ठीक है। दो बार यहाँ पे टावर का कार्ड आ चुका, तो मुझे ऐसा लगता है कि आपके और इनके बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग में हो सकती है, बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग जिसको आप शायद हो सकता है क्लियर करना चाहते हो, ठीक है। ये इंसान आपसे पार्टनरशिप, आपसे दोस्ती, आपके साथ सेलिब्रेट या फिर लिटरली आपसे कोई कमिटमेंट या शादी चाहता है, ठीक है। फोर ऑफ वॉन्ड्स एक स्टेबल एनर्जी होती है, ठीक है। और यहाँ पे भी क्वीन ऑफ कप्स ही इंसान, इंसान जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, डेफिनेटली ये एरीज हो सकते हैं, टॉरस हो सकते हैं, एरीज मुझे बहुत स्ट्रांगली लग रहा है इनका, क्योंकि दो दो तीन तीन बार कार्ड आए हुए हैं, ठीक है। सेजिटेरियस हो सकते हैं, टॉरस हो सकते हैं, जैसे कि मैंने बताया, ठीक है। इसके अलावा लियो और एक्वेरियस भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये इनका स्टार साइन होना चाहिए, अदरवाइज़ कुछ भी हो सकता है, स्टार साइन पे मत जाइएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं बताया था कि ये पार्टनरशिप चाहते हैं आपसे, दोस्ती अब भी चाहते हैं, ठीक है। इनको लगता है कि आपका इनका भाग्य मतलब एक साथ जुड़ा हुआ है कहीं ना कहीं, ठीक है। इस तरह से ये डेस्टाइन कनेक्शन मान रहे हैं। ये आपके लिए क्या सोचे हैं कि आपके दिल में प्यार है पर आपने ब्रेकअप कर लिया, ठीक है। आप जो है अब इनसे बात नहीं करोगे, ब्रेकअप की स्थितियाँ चल रही है, अचानक जो है ब्रेकअप हुआ है जिसका कोई मतलब जैसे कहते हैं ना मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर भी नहीं करा और ब्रेकअप हो गया, ठीक है, चीज़ें ख़राब हो गई, सेपरेशन हो गया। तो इस तरह से आपको देख रहे हैं कि आपने मतलब अनएक्सपेक्टेड जैसे कहते हैं ना आपके अंदर प्यार था लेकिन डेफिनेटली अपनी एनर्जीज़ को वापस ले लिया, ठीक है। यहाँ पे इसकी फीलिंग्स क्या है, ये अपनी तरीके से चलना चाहते हैं। अब ब्रेकअप के बाद या अनएक्सपेक्टेड ये सोच रहे हैं कि अब मैं क्यों करूँ, ठीक है, ये अपने आप को रोक रहे हैं, ठीक है, अपने आप को ईगो में मान रहे हैं और मैं क्यों करूँ, मैं क्यों क्लियरिटी दूँ, इस तरह की बातें सोच रहे हैं। इनकी फीलिंग्स में आ रहा है कि माई वे और हाईवे चलना चाहते हैं, आपकी नहीं सुनेंगे डेफिनेटली, ये चाहते हैं अपने तौर तरीक़ों से काम करना, ठीक है। ब्रेकअप में अपनी सोच को लेकर, ईगो को लेकर बैठे हैं, ठीक है। ये जो इंसान है कहीं ना कहीं आपसे चाहते क्या है कि आपसे एक नया साइकिल हो, आप इनको क्लियरिटी दो, ठीक है, आपसे एक नया साइकिल शुरू करें और जैसे चाहे चीज़ें वापस हो, लेकिन ये खुद नहीं करना चाहते, आपसे चाहते हैं कि आप इनके साथ एक नया साइकिल वापस से शुरू करो, क्योंकि एक पुराने साइकिल में ब्रेकअप हो चुका है, ठीक है। तो आपसे चाहते हैं कि आप क्लियरिटी दो और एक नया साइकिल वापस शुरू करो, लेकिन ये खुद होके कुछ नहीं करना चाहते, क्योंकि यहाँ पे एम्परर यानी कि एक स्टेबल जिद्दी इंसान है जो कि कहीं ना कहीं अपनी ज़िद पर अड़ा हुआ है, ठीक है। चाहे सही हो गलत है, किसकी गलती है मुझे नहीं मालूम, लेकिन यहाँ पे ब्रेकअप जिस भी कारण से है, ये इंसान की फीलिंग्स ये कह रही है कि अब ये डेफिनेटली अपने आप को रोक रहे हैं, आपके लिए कोई एक्शन नहीं लेना चाहते, ठीक है। यहाँ पे आपसे क्या चाहते हैं, आपसे चाहते हैं, मैंने बताया कि एक नया साइकिल शुरू हो, पर आपकी तरफ से क्लियरिटी आए, ठीक है। और इसके इरादे क्या हैं, आगे हिम्मत और ताकत रखिए, जैसे कहते हैं ना अपने आप को अभी तक तो रोक रहे थे, लेकिन आगे क्या होगा, क्या करने वाले हैं, इनके इरादे ये हैं कि अगर आपने कोई एक्शन नहीं लिया तो फिर ये डेफिनेटली आपके लिए हिम्मत और ताकत रख के आपको कुछ सच्ची बात बताएंगे, ठीक है, या आपसे सच सुनने की इनकी इच्छा है। तो ये डेफिनेटली एस ऑफ वॉन्स यानी कि एक नई शुरुआत करेंगे। आगे यही है आप लोगों के, इनके इरादे यही हैं इस इंसान के कि आगे आपसे वापस से शुरुआत हो, ठीक है। क्योंकि मन में तो जैसे ऊपर से तो शो कुछ और कर रहे हैं कि मैं ज़िद्दी इंसान हूँ, मैं अपने तौर तरीक़ों से चलने वाला हूँ, मैं किसी के सामने झुकूंगा नहीं, ठीक है। और लेकिन ये मन ही मन डेफिनेटली आपसे शादी, स्टेबिलिटी, आपसे कनेक्शन को फिर से ज्वाइन करना, इस तरह से मुझे एनर्जी आ रही है। फोर ऑफ वॉन्स एक स्टेबल एनर्जी होती है, ठीक है। आपके साथ वापस कंटिन्यू करना चाहते हैं रिलेशनशिप को, या जो भी आपका बॉन्ड है इनके साथ, ठीक है, उसको आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं। तो ये एनर्जीज आज की लग रही है। चलिए देखते हैं इनके हार्ट की बात कर लेते हैं। एक हार्ट से निकला हुआ इनका मैसेज ले लेते हैं, बहुत सारे कार्ड हैं, एक इनके दिल का मैसेज ले लेते हैं। ओके, ओके, यहाँ से ले लेते हैं ये वाला। वेट, ओके, ये तो ये कहना चाहते हैं वेट करिए, don't rush into it, allow nature to take its course, ठीक है। यानी कि ये वेट कर रहे हैं आपका, ठीक है, अपने आप होने दें, ये फ्लो के साथ चलना चाहते हैं, यानी कि चीज़ें अपने आप हो, अपने आप तरीके से हो तो वो ज़्यादा सही है, ठीक है। तो ये डेफिनेटली आपका वेट करें किसी चीज़ का, आप इनको आओ, क्लियरिटी दो, इस तरह की, ठीक है। कुछ मैसेजेस ज़रूर लूँगी, ठीक है। चलिए ये वाले मैसेजेस लेते हैं, ऑल राइट, इनके मैसेज, ओके, ये क्या मैसेज देना चाहते हैं, यूनिवर्स हमें गाइड कीजिएगा। ओके, दो और लूँगी मैं, दो तीन जो भी निकलेंगे, यूनिवर्स हमें गाइड कीजिएगा। एक लास्ट और फाइव लेंगे, ठीक है, एक लास्ट कार्ड, ओके, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो मुझे दिखाई दे रहा है, वेट अ सेकेंड, ये जो मुझे दिखाई दे रहा है वो वाला ये है, I know we are spiritually guided, ठीक है। ये पहले सबसे बड़ी बात ये कहना चाहते हैं कि ये जानते हैं कि आपका इनका स्पिरिचुअली बॉन्ड है। I have anyone else in your life, have you any, have you anyone else in your life, यानी कि आप कोई और इंसान आपकी लाइफ में है या नहीं, ये जानना चाहते हैं। I don't want to be alone any more, यानी कि ये अब जो है अकेले नहीं रहना चाहते हैं, ठीक है, आपके साथ रहना चाहते हैं। और क्या कहना चाहते हैं, please don't beg for relationship, यानी कि रिलेशनशिप के बारे में मतलब किसी से बोलिए मत, ठीक है, अपने आप होने दीजिए, ठीक है। यहाँ पे भी इनका यही मैसेज है कि वेट करते हैं, चीज़ें अपने आप सही होगी तो सही है, ठीक है, या अपने आप खुद कुछ नहीं करना चाहते हैं। और लास्ट है यहाँ पे, my life started when I met you, यानी कि इनकी लाइफ जो है स्टार्ट ही तब होती है जब आप इनसे मिले हो, ठीक है। तो कुछ ना कुछ तो इनको बॉन्ड स्पिरिचुअली लगता है आपका, और ये डेफिनेटली वेट करना चाहते हैं, चीज़ें अपने आप हो तो ज़्यादा अच्छा हो, ये ये सोच रहे हैं, ठीक है। तो ये एनी मतलब अलोन नहीं रहना चाहते, अब इनको कोई चाहिए पार्टनर, ठीक है। तो रिलेशनशिप की जैसे कहते हैं ना, भीख तो आपसे नहीं मांगेंगे, लेकिन चीज़ें अपने आप हो तो ज़्यादा सही है, इनको ये लगता है, ठीक है। तो ये आज की रीडिंग थी, कुछ भी आपको मैच किया ज़रूर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मेरा वेट कीजिएगा, मैं मिलूँगी ज़रूर, ठीक है। इसके अलावा एक बात और कहना चाहती हूँ आपसे, आजकल डेली मैं फेसबुक पे आपको लाइव मिलूँगी two o'clock two P M पे, ठीक है। दोपहर में दो बजे मैं आपको लाइव मिलूँगी, वहाँ पे मैं लाइव सेशन करती हूँ, ठीक है। कल आज मैंने एक्वेरियस, जेमिनाई और लिब्रा का लाइव सेशन यानी कि आपके पार्टनर की एनर्जीज़ को देखा था। ओवरऑल हम बहुत सारी बातें कर रहे थे वहाँ पे, ठीक है। तो आप कल मुझे अर्थ साइन के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। अर्थ साइन यानी कि टॉरस, कैप्रिकॉन और वर्गोस के लिए हम देखेंगे कल, ठीक है। क्या एनर्जीज आती है आपके पार्टनर की वो मैं बताने वाली हूँ, ठीक है। और उसके बाद हम लिख देंगे कैंसर, स्कॉर्पियो और पाइसिस के लिए, ठीक है। थर्ड डे यानी कि आज से थर्ड डे ये देखेंगे। कल हम अर्थ साइन को लेंगे, परसों हम वाटर साइन को लेंगे और लास्टली लेंगे एरीज, लियो, सेजिटेरियस, ठीक है। तो आप मुझे वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, एफबी पे मैं लाइव मिलूँगी आपको, ठीक है। Thank you so much, bye bye.